पहले बाजार की कुछ बड़ी बातों पे आइए डाल लेते हैं नज़र, जहां पर ऊपरी स्तरों से हम दबाव देख रहे हैं और 24,000 को होल्ड करने की कोशिश हालांकि की जा रही है। काफ़ी फ्लैटिश लेकिन लाल निशान में कारोबार होता हुआ दिखाई दे रहा है। और सेंसेक्स भी हम देख रहे हैं कि फ़िलहाल लगभग 105 अंक यहाँ पर नीचे और 79,137 के लेवल्स दिखाई दे रहे हैं। साथ ही बैंक निफ्टी भी लगभग 300 अंक यहाँ पर नीचे और 52,509 के लेवल्स लगभग हमें आते हुए अब दिखाई दे रहे हैं। और clearly 560 points from day's high हमें सेंसेक्स फिसलता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन इस बीच RIL का जो मार्केट कैप है वो लगभग 21 लाख करोड़ के पार जा चुका है। साथ ही सरकारी बैंकों में भी हम देख रहे हैं कि तेज़ी का रुझान है। आज के सत्र में प्राइवेट बैंकों पर दबाव खासा दिखाई दे रहा है। गैस शेयरों की बात करें तो यहाँ पर मजबूती है। महानगर गैस लगभग 7% भागता हुआ दिखाई दे रहा है। फार्मा काउंटर्स में आज के सत्र में मजबूती, डॉक्टर रेड्डीज 2% ऊपर है और जो सरकारी बैंकों में मजबूती की बात चल रही है उसमें PNB हम देख सकते हैं लगभग 4% ऊपर दिखाई दे रहा है। तो क्लियरली यहाँ पे सेक्टोरल फ्रंट पे भी अगर हम बोले तो clearly market front sectoral front पे अगर हम देखें तो अगर हम बैंक और कैपिटल गुड्स को छोड़ दें तो बाकी तमाम इंडस्ट्रीज हमें लगभग हरे निशान में कारोबार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऑयल एंड गैस और PSU लगभग 1% ऊपर फिलहाल दिखाई दे रहे हैं। हालांकि ब्रॉडर इंडस्ट्रीज जैसे कि मिड कैप स्मॉल कैप्स में हम देखें तो यहाँ पर बहुत ही मामूली सा रुझान आता हुआ दिखाई दे रहा है। और clearly midday market action में भी क्या क्या हाइलाइट्स हैं ये हम जानते हैं। हमारे सहयोगी अंश भिलवार भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं और विस्तार से इनसे हम बातचीत करेंगे। तो आज का हीरो तो अब तक निफ्टी PSU ही दिखाई दे रहा है। PSU बैंकों में बहुत एक्शन है अंश, लेकिन अब बाजार की चाल थोड़ी सी अपनी डे हाई से नीचे जाती हुई और बहुत कोशिश कर रहा है निफ्टी की 24,000 को पकड़े हुए रखे। देखिए देखना होगा कि ये कब तक मुमकिन हो पाता है। बताइए सेक्टोरली कहाँ कहाँ पे हालांकि इसके अलावा एक्शन है अंश।
जी बिल्कुल, सबसे पहले तो हम ब्रॉड इंडिसेस से शुरुआत करेंगे। निफ्टी देखेंगे तो ये जुलाई सीरीज़ का पहला दिन है और शुरुआत तो अच्छी थी, रिकॉर्ड ऐसे थी, लेकिन ऊपर से हमें कई थोड़ा यहाँ पे प्रेशर आता हुआ नजर आया। लेकिन फिर भी अगर चार्ट पे देखा जाए तो 4 सेशन से लगातार बहुत ही स्ट्रॉन्ग तेज़ी नज़र आ रही थी, तो ये एक बेरिश साइन नहीं है, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग सा ही नज़र आ रहा है। जबकि मिड कैप स्मॉल कैप का भी अगर चार्ट देखें तो 8-9 सेशन से साइडवेज में फंसा हुआ है, तो यहाँ पे भी एक न्यूट्रल स्टांस बनता हुआ नजर आता है। अब सेक्टर इंडिसेस की बात की जाए तो बेस्ट परफॉर्मिंग सेक्टर में हमें निफ्टी PSU bank नज़र आता है, जो कि 4 सेशन से कंसोलिडेशन में था, वहाँ से थोड़ा सा ब्रेकआउट देके ऊपर आता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि सुबह इंडेक्स कुछ 2% की तेज़ी के साथ ट्रेड कर रहा था, अब थोड़ा सा हल्का हो चुका है क्योंकि पूरे ओवरऑल बाजार में थोड़ी सी हमें हल्की बिकवाली नज़र आ रही है। इस लिस्ट में देखें तो सबसे पहले हमें पंजाब नेशनल बैंक नज़र आता है, जो कि 3 से 4% की तेज़ी के साथ ट्रेड कर रहा है। साथ ही साथ अगर ये 125 के ऊपर चले जाता है तो यहाँ पे एक अच्छा पॉजिटिव ब्रेकआउट दिख सकता है।
कैनरा बैंक की बात की जाए तो यहाँ पर भी अच्छी खरीदारी हो रही है। यहाँ पर भी 4 सेशन की साइडवेज से ब्रेकआउट देता हुआ स्टॉक नजर आ रहा है। जबकि अगर SBI की बात की जाए तो SBI में भी बहुत अच्छी खरीदारी है। 853 के अगर ऊपर सस्टेन कर देता है तो यहाँ पे भी एक पॉजिटिव सेंटीमेंट बनता हुआ नजर आ सकता है। वर्स्ट परफॉर्मिंग सेक्टर की बात करें तो यहाँ पे हमें निफ्टी बैंक इंडेक्स नजर आता है, जो कि अपने पिछले सेशन के लो के भी नीचे जा चुका है, तो यहाँ पे थोड़ा सा बेयरिश सेंटीमेंट बनता हुआ नजर आ रहा है। इस लिस्ट में देखें तो IndusInd bank, Axis bank, ICICI सब में हल्की सी बिकवाली नज़र आ रही है। स्टॉक स्पेसिफिक बात करें तो सबसे पहले हम बॉम्बे बुर्मा की बात करेंगे, जिसका चार्ट देखें तो ऑल टाइम हाई पे है स्टॉक, 7 से 8% की तेज़ी आई है। साथ ही साथ आज का जो हाई था वो कुछ 2160 लेवल का हुआ था, लेकिन वहाँ से तेज़ बिकवाली आ गई है, क्योंकि अगर चार्ट पे देखा जाए तो मई महीने से इस पे एक upward sloping resistance trend line बनी हुई है, जहाँ पे स्टॉक रेजिस्टेंस लेके नीचे आता हुआ नजर आ रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा कॉशियस सिग्नल बनता हुआ नजर आ रहा है। और दूसरा स्टॉक देखें तो 361 में आज भी खरीदारी है, कल भी हमारे लिस्ट में था, कल 4 बिलियन का मार्केट कैप क्रॉस करता हुआ नजर आया था, तो वही पॉजिटिव सेंटीमेंट हमें आज भी कंटिन्यू होता हुआ नजर आ रहा है। एजिस लॉजिस्टिक्स की बात की जाए तो यहाँ पे 4% की अच्छी तेज़ी नज़र आ रही है। 10 सेशन से एक साइडवेज में फंसा हुआ था, वहाँ से काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट देता हुआ नज़र आ रहा है। स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स की बात करें तो यहाँ पे हमें सबसे पहले CDSL नज़र आ रहा है, 15% का उछाल नज़र आया है इसमें। अगर इसका चार्ट भी देखा जाए तो एक reverse head and shoulder chart pattern कई महीनों से बनाया हुआ था, वहाँ से काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट देता हुआ नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से इसमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव सेंटिमेंट बनती हुई दिख रही है। साथ ही साथ एथर में भी अच्छी खरीदारी हो रही है, स्टार हेल्थ में भी अच्छी खरीदारी हो रही है, यहाँ पर भी reverse head and shoulder chart pattern से ब्रेकआउट दे दिया है। तो इन स्टॉक्स पर नज़र रखें।
और राइट अंश, शुक्रिया आपका तमाम मिड डे मार्केट की हाइलाइट्स बताने के लिए। और चलिए बाजार के चाल पर राय ले लेते हैं। हमारे साथ ओशन स्ट्रैटेजिक एडवाइजर्स के आशीष महेश्वरी भी जुड़ गए हैं। आशीष, स्वागत है आपका कॉर्पोरेट कनेक्शन में। और बाजार की चाल में तब्दीली और लगा था कि शायद टिकने की कोशिश कर रहा है बाजार 24,100 के पार, लेकिन अब यहाँ पे 24,000 को ही पकड़ने की कोशिश हो रही है, लेकिन अपने हाई से टोटली अब नीचे आता हुआ। बताइए आप, कारोबारी सत्र का अंत भी होने को है और साथ ही इस पूरे हफ्ते में भी हमने देखा है कि बाजार ने अच्छा खासा रनअप दिखाया है, तो ओवरऑल व्यू इस पूरे हफ्ते में बाजार की चाल को लेकर जो लार्ज कैप लेड रैली दिखाई दे रही है उस पर आपका व्यू, और फिलहाल 24,000 कितना हमारे लिए अहम लेवल बन जाता है आपके मुताबिक?
नहीं, मैं आपके जो एनालिस्ट हैं उनकी बात से बिल्कुल सहमत हूँ कि थोड़ा ऊपर के लेवल पे थोड़ा मुनाफा वसूली हो रही है, कोई ट्रेंड रिवर्सल नहीं हो गया है कि यदि 100 पॉइंट, क्योंकि आज ही बाजार ने अपना 52 वीक हाई टच भी किया था, तो उसके बाद थोड़ी मुनाफा वसूली हमेशा होती है जब भी बाजार अपने हाइस पे जाता है। और यदि देखें तो करीब एक सप्ताह में करीब 2.5% बाजार बढ़ चुका था, तो थोड़ा सा कंसोलिडेशन होना हमेशा हेल्दी है और मेरा मानना है इसके कारण से जो नई रैली की शुरुआत होती है वो बाजार को नई ऊंचाइयों की तरफ लेके जाती है। तो मेरी सलाह तो रहेगी कि बाजार में बिल्कुल बने रहे, किसी भी गिरावट पर बाइंग के मौके ढूंढे, क्योंकि इसमें अगले महीने बजट का भी अनाउंसमेंट होगा, तो उसके प्री बजट रैली भी जो एक उम्मीद की जाएगी, तो मुझे लगता है 4-5 जुलाई के आसपास से वो रैली भी शुरुआत हो जाएगी। तो किसी भी गिरावट पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी ही देखनी चाहिए।
ऑलराइट, कोई खास पॉकेट्स आपको लगता है कि यहाँ पर लार्ज कैप्स में ही बाइंग अपॉर्चुनिटी ज़्यादा आपको भुनाना चाहिए? और क्योंकि आज हम PSU बैंकों में भी रनअप देख रहे हैं जो कि कुछ सेशंस के बाद आता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि अब तक तो लगातार प्राइवेट बैंकिंग ही शाइन कर रहे थे। PSU में क्या फिलहाल कुछ करना चाहिए?
जी, मेरा मानना है अभी एक बड़ा वैल्यूएशन गैप दोबारा से खड़ा हो गया है प्राइवेट सेक्टर बैंक और PSU banks के बीच में। दूसरी बात, जैसे अभी जो बॉन्ड में हम रिकॉर्ड इनफ्लोज उम्मीद कर रहे हैं JP Morgan bond index के इंक्लूजन में, जो भारतीय गवर्नमेंट बॉन्ड्स को इंक्लूड किया गया है, तो उसके कारण से भी थोड़ी सी इन स्टॉक्स की री रेटिंग हो सकती है, क्योंकि यही बैंक है जहाँ पे ट्रेजरी में सबसे ज्यादा ये बॉन्ड्स रहते हैं। तो जरूर यील्ड्स में बहुत ज्यादा फर्क नहीं आया, बट आगे जाके लिक्विडिटी बढ़ेगी और इन बैंक्स को उसका बेनिफिट मिलेगा, तो जिसके कारण से हम देख रहे हैं PSU banks अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि जुलाई जो आने वाला महीना रहेगा वहाँ पे PSU जो बैंक्स है वो आउट परफॉर्म करते नजर आएंगे।